नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती, आपका मैं संस्कृति आईएएस चैनल पर स्वागत करता हूं। साथियों, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपके बड़े बुजुर्ग, आपके अभिभावक आपसे यह कहते होंगे कि एक बार बस बोर्ड का एग्जाम पास कर लो, फिर राहें आगे की आसान हो जाएगी? या फिर आपको यह भी अपने शिक्षकों के द्वारा सुनने को मिलता होगा कि आगामी जो परीक्षा आना है इसमें आपको टॉप करना है, इसमें आपको अच्छा मार्क्स लाना है, चाहे आप किसी भी क्लास के छात्र हों। अब क्या होता है, बच्चों में एक होड़ सी लग जाती है। शिक्षक के तरफ से भी यही बात कहा जाता है, विद्यालय के तरफ से भी यही बात कहा जाता है, अभिभावक भी यही कह रहे होते हैं, सीनियर भी यही कह रहे होते हैं। और हमारे जो पूरी स्कूली शिक्षा का पैटर्न है वह भी कहीं ना कहीं बच्चों में एक होड़ लगा देता है कि अच्छे मार्क्स लाने के लिए। अब बच्चे मासूम, वो क्या करेंगे, दिन रात लग जाते हैं पढ़ने में, और जैसे जैसे परीक्षा का वक्त करीब आता जाता है फिर उन पर दबाव बढ़ता चला जाता है। और फिर क्या होता है, दिन में तो वो पढ़ते ही हैं, रात का वक्त जो थकान हो जाता है, उन्हें सही से नींद लेना चाहिए, लेकिन एग्जाम का दबाव इतना अधिक होता है और उन्हें लगता है कि अच्छे मार्क्स लाना बेहद ज़रूरी हो जाएगा। यदि अच्छा मार्क्स नहीं लाए जाएंगे तो हम ना सिर्फ अच्छे स्टूडेंट, बल्कि कई बार तो ये फीलिंग तक बच्चों में आ जाती है कि मैं अच्छा व्यक्ति ही नहीं हूँ, फिर मैं किसी काम का ही नहीं हूँ। और इस दबाव में बच्चे जो हैं रात रात भर जग करके पढ़ते हैं। अब उन्हें नींद आ रही होती है। आप भी एक कहावत कहते हैं या चुटकुला में कहते हैं कि यदि आपको नींद ना आ रही हो, आप किताब खोल के बैठिए, आपको नींद आ जाएगी, है ना। लेकिन अब एग्जाम का समय रहो रहे तो किताब तो खोलना जरूरी है और नींद ना आए, फिर इसके लिए क्या किया जाए? फिर बच्चे कई बार कुछ दवाओं का सेवन करने लग जाते हैं, मेडिसिन लेने लग जाते हैं, और कई बार तो वो डॉक्टर से सलाह भी नहीं लेते, घर वालों से छुप छुप के इस तरह की चीज़ें करते हैं ताकि उन्हें नींद ना आए और फिर वो देर रात तक पढ़ सके एग्जाम में परफॉर्म करने के लिए। अब इससे कई तरह की समस्याएं उत्पन्न होती है, क्योंकि इसका सीधा असर जो है आपके मस्तिष्क पर पड़ता है और हमारा मस्तिष्क जो है वह पूरे मानव शरीर को कंट्रोल करता है। आप जानते हैं, आपने पढ़ा होगा, मानव शरीर भी एक मशीन ही है। तो जिस तरह से मशीन काम करता है, उसके कलपुर्जे काम करते हैं, हमारा शरीर भी ऐसा ही काम करता है। और उसके लिए अब चाहिए क्या, इस मस्तिष्क को आराम भी चाहिए। लेकिन जब आराम नहीं देंगे, दवाओं का सेवन करके उसे और काम में लगाते रहेंगे, तब जाकर के वह नुकसानदेह होगा और वह आपके लिए जीवन मृत्यु का प्रश्न खड़ा कर देगा। इसी तरह के कुछ जो है व्यवहारिक विषय वस्तु हमारे सामने आया है, इसीलिए मैं इस पर चर्चा करना लाजमी समझता हूं और आप लोग भी इसको बहुत ही बारीकी से समझिए। क्यों बच्चों में एंटी-स्लीप पिल्स, इसकी बात हम करेंगे आज कि एंटी-स्लीप पिल्स क्या है, इस मेडिसिन को लेकर के किस तरह की बातें कही जा रही है, डॉक्टर्स का क्या कहना है, बच्चे किस तरह से सेवन कर रहे हैं, इसका क्या बुरा प्रभाव पड़ रहा है और बच्चों में यदि इसके उपयोग करने की बारंबारता बढ़ रही है तो क्यों बढ़ रही है। उससे पहले आपके लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि sanskriti IAS विभिन्न पीसीएस कोर्स की शुरुआत कर रही है। उसके तहत यूपीपीएससी, बीपीएससी, आरपीएससी और एमपीपीएससी की कोर्स की शुरुआत की जा रही है। इस संबंध में विस्तृत जानकारी के लिए यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है nine triple five one two four one two four, या फिर आप कर सकते हैं क्या, संस्कृति आईएएस के वेबसाइट पर विजिट करके वहां पर कॉन्टैक्ट नंबर दिया होगा, विस्तृत जानकारी लेकर के यथाशीघ्र नामांकन करा सकते हैं। चलिए अब इस विषय वस्तु के तरफ चलते हैं जो कि हमारे लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे बच्चों के लिए, उसके भविष्य के लिए बेहद जरूरी है। क्या है, न्यूज़पेपर पे अगर नजर डालें, Indian student undergoes brain surgery after taking anti sleep pills during exam. परीक्षा के समय में किस तरह से दबाव को देखते हुए भारत के छात्रों में यह प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है कि वे एंटी स्लीप पिल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये घटना कहाँ से आई है? एक घटना जो आगे बढ़कर के उभर करके अभी सामने आया, वह फिर चर्चा का विषय यहाँ से बना है। मुद्दा क्या है, देखिए, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, वहां एक 10वीं की कक्षा की छात्रा रहती है। इसका भी बोर्ड एग्जाम होने वाला रहता है और इस पर भी परिवार का काफी दबाव रहता है, अपने पीयर ग्रुप्स का दबाव रहता है कि अधिक से अधिक पढ़ो और मार्क्स लाओ। और इस सब चक्कर में क्या होता है कि यह रात रात भर जग के पढ़ना चाहती है। अब जाहिर सी बात है, शरीर है, थकान होगा ही, नींद आएगा ही, लेकिन ये चाहती है कि इसे नींद ना आए ताकि ये और अधिक से अधिक पढ़ाई कर सके। इसके लिए बच्ची क्या करती है, कुछ दवा लेने लग जाती है और दवा वही एंटी स्लीप पिल्स लेने लग जाती है और इस वजह से इसको लेकर के बहुत समस्याएं ये होने लग जाती है। इसको कौन सी दवा है, देखिए यहां पर आपको लिखा हुआ है मोडाफिनिल टैबलेट और आर मोडाफिनिल टैबलेट। ये दो टैबलेट जो होता है, इस दो टैबलेट का, इस मेडिसिन का इस्तेमाल ही इसलिए किया जाता है कि नींद ना आए। ध्यान देना है, नींद आए मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं। बहुत सारे लोग दवाओं का, मेडिसिन का इसलिए सेवन करते हैं कि उनकी शिकायत होती है कि उन्हें नींद ही नहीं आती है, तो फिर उन्हें नींद की गोली लेते हैं ताकि वो सही से सो सके। लेकिन यहां पर प्रश्न दूसरा है, यहां नींद आ रहा है लेकिन ये चाह रहे हैं कि हमें सोना नहीं है, किसी भी तरीके से अपने शरीर को जगा करके रखना है, एक्टिव रखना है, ब्रेन को एक्टिव रखना है ताकि आगे की पढ़ाई कर सके, काम कर सके, और इसके लिए इस तरह की दवाओं का सेवन किया जा रहा है। अब ये दवाएं जो है मार्केट में बिक रही है, बच्चे सीधे जाकर के मेडिसिन स्टोर पे जाते हैं, वहां से खरीद ले रहे हैं, ना शिक्षक को पता है ना अभिभावक को पता है, चुपके से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने पोटेंशियल को लगातार बढ़ा रहे हैं और फाइनली उनके लिए ये नुकसानदेह हो रहा है। अब इस बच्ची ने इसका जो है सेवन करना शुरू कर दिया अपने बोर्ड एग्जाम के दौरान। अब इससे क्या हो गया इस बच्ची को कि इस तरह की समस्याएं उत्पन्न हो गया कि इसके मस्तिष्क में खून का धब्बा जम गया। अब देखिए, न्यूरॉन्स जो हैं, जो नसें होती है, उससे खून का संचार होता है, ठीक है, ब्लड का फ्लो होता है, लेकिन अगर धब्बा कहीं जम जाए ब्लड का तो ये फ्लो आगे नहीं जा पाएगा और फिर इससे क्या होगी, आपके शरीर में समस्याएं उत्पन्न हो जाएगी। तो यही हो गया, खून का धब्बा इस पे जम गया। इसके परिवार के लोगों का कहना है, जब उन्होंने जानकारी ली है इस चीजों का तो उन्हें पता चला कि ये बच्ची जो है बोर्ड एग्जाम के दबाव में लंबे समय से इस दवाई का उपयोग कर रही थी, ठीक है।
अब जब इस ब्लड का धब्बा जम गया, फिर डॉक्टर से संपर्क किया गया तो डॉक्टर ने कहा कि कोई दूसरा उपाय नहीं है, ऑपरेशन करना पड़ेगा, सर्जरी करनी पड़ेगी। और ये सर्जरी जो है हाथ में नहीं किया जा रहा है, पैर में नहीं किया जा रहा है, ये ब्रेन में किया जाएगा। अब मस्तिष्क में ऑपरेशन आप समझते हैं अपने आप में बेहद जटिल प्रक्रिया है, जीवन मृत्यु का प्रश्न हो जाता है, लेकिन इस बच्ची को इस सर्जरी से गुजरना पड़ा है। जो इससे संबंधित न्यूरोसर्जन डॉक्टर हैं उनका कहना है कि देखिए बच्चे या कोई भी व्यक्ति यदि इस तरह की दवा का सेवन करते हैं तो उनके स्वास्थ्य के लिए बेहद गंभीर हो सकता है और इसके सेवन से बचना चाहिए, या फिर आप डॉक्टर के सलाह के बाद ही ऐसा करें। अब जरा समझते हैं कि एंटी-स्लीप पिल्स होता क्या है। जैसा कि आप नाम से ही जान रहे हैं, एंटी-स्लीप पिल्स कहा गया है। इस तरह के पिल्स, इस तरह के मेडिसिन जो कि नींद के विरुद्ध है, यानी कि आपको नींद आ रहा है उसका आप सेवन करेंगे, नींद जो है छूमंतर हो जाएगा, आप एक्टिव हो जाएंगे, आपका ब्रेन एक्टिव हो जाएगा, अचानक से थकान जो है वह दूर होने लग जाएगी और आप अधिक काम कर पाएंगे। तो अपनी कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए लोग इस तरह का काम करते हैं ताकि वो अधिक सतर्क हो सके, उनमें ऊर्जा का संचार हो सके और नींद उन्हें कम आए। ठीक है, अब इसका इस्तेमाल जो है सामान्य तौर पे कहाँ होता है, तो थेराप्यूटिक पर्पस के लिए किया जाता है। अब थेराप्यूटिक पर्पस क्या होता है, देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें बहुत अधिक नींद आता है। आपके आसपास में भी बहुत सारे मित्र ऐसे होंगे, ये संभव है आप भी होंगे। छात्र जीवन में बहुत सारी लोगों की ये समस्या होती है कि क्या करें, मुझे नींद बहुत आता है, पढ़ने बैठता हूँ और नींद आने लग जाता है। दिन में बहुत लोगों को समस्या होता है कि मुझे दिन के समय बहुत नींद आता है, तो इस पर्पस के लिए इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है ताकि उन्हें नींद कम आए। और इसका जो डोज है उसको बहुत कंट्रोल वे में डॉक्टर की सलाह से दिया जाता है। ठीक है, लेकिन अगर इस तरह की चीजें ना की जाए तब जाकर के समस्या हो जाता है। अब देखिए ये पिल्स करता क्या है, एंटी-स्लीप पिल्स, कि मस्तिष्क में एक खास तरह के न्यूरोट्रांसमीटरों को ये प्रभावित कर देता है। अब न्यूरोट्रांसमीटरों को किस तरह से प्रभावित करता है, तो न्यूरोट्रांसमीटर के जो स्पीड होता है उस स्पीड को ये बढ़ा देता है। ठीक है, यानी कि जो नींद आने की जो एक समझ सकते हैं चक्र है, ठीक है, उसको प्रभावित कर देता है। इसीलिए क्या होता है कि सोने जागने का पूरा चक्र ही बदल जाता है किसी भी इंसान का। ये सब चीजें आपके मस्तिष्क से कंट्रोल हो रहा है, तो सोने जागने के स्पीड को ये चेंज कर दिया, उसके गति में परिवर्तन कर दिया और यहाँ अब लोगों को नींद नहीं आ रहा है। लेकिन ये सब यदि डॉक्टर की निगरानी में है, कंट्रोल वे में हो तब तो ठीक है, लेकिन बिना इन सब चीजों के यदि लेते हैं तब आपके लिए मृत्यु का कारण भी बन जाता है। इसलिए कहा जाता है कि इसका उपयोग अगर आप करें तो बेहद सावधानीपूर्वक। अब उपयोग क्यों, जैसा मैंने कहा स्मृति के लिए, मनोदशा, सतर्कता और आप किसी तरह से भी एक्टिव रह सके, अपनी क्षमता को बढ़ा सके, इसके लिए किया जाता है।
बच्चों में जाहिर सी बात है बच्चे मासूम हैं, दबाव अधिक है कि किसी तरह से परीक्षा में अधिक अंक लाया जाए और इसके वजह से कहीं ना कहीं वे परेशान हो रहे हैं और अपने आप को जगाने के लिए कि नींद ना आए और इस तरह के चीज़ों का सेवन कर रहे हैं। अब इसका स्वास्थ्य पे क्या-क्या दुष्प्रभाव पड़ सकता है, देखिए बहुत जरूरी होता है। आप अपने मोबाइल को ही लंबे समय तक इस्तेमाल में लाते हैं कई बार, या चार्जिंग में ही रहता है तो वो हैंग होने लगता है, ठीक है ना। आपसे फिर वो सिस्टम कहता है कि आप रीस्टार्ट कीजिए उसे, ठीक है। कई बार हम किसी काम को करते रहते हैं, बहुत ज़्यादा काम कर लेते हैं, हमें थकान होने लगती है, तो हमें लगता है कि कुछ समय के लिए हम नींद ले लें, सो लें, ताकि ब्रेन फ्रेश हो जाए और फिर हम सही से काम कर पाए, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों का एक तरह जो दुष्प्रभाव होता है कि वह नींद ना आना। आपने कुछ समय के लिए इसका इस्तेमाल किया कि मुझे नींद ना आ, ना आए, लेकिन लंबे समय तक इस्तेमाल करने के बाद आप देखेंगे कि वाकई आपको नींद आ ही नहीं रहा है। फिर किस चीज़ की गोली खानी पड़ेगी? नींद आने की। तो यानी कि एक समस्या जो है वह नया यहाँ पर ईजाद हो जाएगा। याददाश्त संबंधी समस्याएं हो सकती है, क्योंकि जो मेमोरी का पूरा जो कंट्रोल का सिस्टम है वो हमारे ब्रेन से है और हम जो भी काम कर रहे हैं इस पिल्स को लेकर के अगर करते हैं तो हमारे न्यूरॉन पर इस पर इसका इफेक्ट पड़ता है। तो जो याददाश्त की समस्याएं हैं उसका आपको यहाँ पर खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। संभव है अब बहुत सारी चीज़ों को अचानक से भूलने लग जाए। देखिए याददाश्त की चीज़ें जो है उम्र के साथ भी होता है। आप देखते होंगे बहुत सारे लोग जो हैं बढ़ते उम्र के साथ चीज़ों को भूलने लग जाते हैं, लेकिन आप बहुत सारे कम उम्र के लोगों को देखते होंगे कि वो बहुत सारी चीज़ें जल्दी भूल जाते हैं। तो इस तरह की समस्याएं भी इससे उत्पन्न हो सकती है। दूसरी बात, पाचन संबंधी समस्या। और कहता है कि अगर आपका पेट सही नहीं है, पाचन सिस्टम जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो सही नहीं है, तो आपका पूरा जो शरीर है वही रोगग्रस्त है, फिर आप बिल्कुल भी सही नहीं है। और इससे ये हो सकता है धुंधली दृष्टि हो सकती है, यानी कि मस्तिष्क पर इसका अगर प्रभाव पड़ता है तो संभव है आपके आंखों की रोशनी भी चली जाती है। इसलिए आजकल आप देखते होंगे छोटे-छोटे बच्चों के आंखों पे लेंस लगा हुआ रहता है, ठीक है, और काफ़ी पावरफुल वो रहता है। तो फिर इस तरह की समस्याएं इससे होती है। धड़कन बढ़ना या हृदय गति में वृद्धि होना हो सकता है। आजकल बहुत सारे लोगों को हार्ट अटैक आ रहा है, तो इस समस्याओं में इजाफा हो सकता है। घबराहट हो सकती है, चिड़चिड़ापन हो सकता है। इसके अलावा क्या होता है, आपको लगातार जो है दौरे पड़ सकते हैं, सांस लेने में कठिनाई हो सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है और कई बार जो हो सकता है व्यक्ति कोमा तक में चला जाता है और उसकी मृत्यु भी हो जाती है। तो इसका जो प्रभाव है वह बहुत बुरा पड़ता है हमारे शरीर पर, इसीलिए डॉक्टर की सलाह से ही ऐसा करना चाहिए। अब बच्चों के लिए एंटी स्लीप दवाओं का जिस तरह से इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है और समाज जो है उससे अपेक्षाएं बहुत ज़्यादा कर रहा है, तो फिर विकल्प क्या हो सकता है, इस विकल्प पर भी जरा विचार करके हम देखते हैं। देखिए, सबसे बेहद ज़रूरी है कि हम यदि अगर मानव शरीर हमारा है, हम कोई भी काम कर रहे हैं, कितने भी व्यस्तता है, लेकिन हम कोशिश करें कि हम अच्छी नींद लें। और स्टडी का कहना है कि कम से कम आठ घंटे की नींद तो लेनी ही चाहिए। यदि आप कितने भी व्यस्त हैं, आठ घंटे की नींद नहीं ले रहे हैं, तो आप मान के चलिए आप अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, आप अपने साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो इसके लिए करना क्या होगा, बच्चों के संदर्भ में उन पर पढ़ाई का बहुत ज़्यादा बोझ है, बोर्ड एग्जाम आ रहा है, आईआईटी में लगे हुए हैं, नीट के एग्जाम में लगे हैं, UPSC के एग्जाम में लग रहे हैं, उनके पास है कि नहीं मुझे तो बहुत ज़्यादा पढ़ना है, आठ घंटे में नहीं सो सकता या सो सकती, उसके बाद दैनिक कार्य भी होता है। इसके लिए आपको करना क्या है कि अपना स्टडी प्लान बहुत अच्छा बनाइए और स्टडी प्लान जो है वह प्रैक्टिकल हो, वह इस तरह से ना बना हुआ रहे कि वह विफल होने के लिए अभिशप्त हो कि मैं पंद्रह घंटे पढ़ूंगा। हो सकता है दो तीन दिन चार दिन आप पंद्रह घंटे पढ़ लें, एक सप्ताह पढ़ लें, उसके बाद आप ऐसे बीमार पड़ेंगे कि अगले दस दिन तक आप दस मिनट भी पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। तो बहुत व्यवहारिक आपका स्टडी प्लान हो, ठीक है। उसमें आप जैसे कर सकते हैं, बहुत सारे लोग जो एक थेरेपी इसका इस्तेमाल करते हैं, एक रूल्स है पढ़ने का, वो कहते हैं कि पच्चीस मिनट, अगर आधे घंटे का समय है तो पच्चीस मिनट आप पढ़िए और पाँच मिनट जो है आप रेस्ट ले लीजिए, ठीक है। एक स्टडी ये कहता है। दूसरा एक स्टडी है कहता है इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं कि अगर एक घंटे का समय तो 50 मिनट आप जो है पढ़ लीजिए और 10 मिनट का आपको क्या करना है, रेस्ट लेना है। इस रेस्ट लेने में ये 5 मिनट या, या तो आप हाफ एन आवर का कर सकते हैं या आप एक घंटे का कर सकते हैं, इस तरह का। इसमें कहा जाता है कि यदि आप रेस्ट ले रहे हैं तो इसके दौरान ध्यान रखें कि मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से बचें, किसी से बहस नहीं करना है। आप क्या अच्छा सा कोई म्यूजिक सुन सकते हैं, आप चाहें तो उठ करके पानी पी सकते हैं, थोड़ा सा अपने घर में टहल सकते हैं, ठीक है, और फिर पढ़ने लग जाएं। तो एक अच्छा अगर स्टडी प्लान आप तैयार करेंगे तो आपके देखेंगे कि आपका मस्तिष्क जो है बहुत अच्छे से आपके साथ बिहेव करेगा। कम पढ़ करके भी आप अधिक बातों को अपने पास अपने मस्तिष्क में संग्रहित कर ले जाएंगे। माता-पिता के द्वारा बच्चों के रूटीन का पालन करने का भी ध्यान रखना चाहिए। इस केस में भी आपने देखा पेरेंट्स नहीं ध्यान दे पा रहे हैं, ठीक है, वजह जो भी हो, लेकिन उन्हें कोशिश करनी चाहिए और शिक्षक के द्वारा भी ये कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों का ध्यान रखा जाए। स्टडी रूम में कहा जाता है कि भाई आप जो है वहाँ पर पर्याप्त हवाएं हो, रोशनी की व्यवस्था हो, ताकि जो है आप स्वच्छ महसूस कर सकें और आप इस वजह से स्वस्थ भी रहेंगे। पढ़ाई के दौरान ध्यान जो भी चीज़ें भंग करें आपको, उसको आप दूर कीजिए। जैसे आजकल समस्या है कि मोबाइल फ़ोन को लेकर के, है ना, या बहुत तरह के इस तरह के डिवाइसेज आ गए हैं आजकल, इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेज, इन सभी चीज़ों को आप दूर कर दीजिए। टेलीविज़न तो बिल्कुल ना रहे, कोशिश किया जाना चाहिए। खान पान में बहुत ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है, क्योंकि आजकल क्या लोग करते हैं, चटपटी चीज़ें बहुत खाते हैं, क्योंकि वो जीभ को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हमारे शरीर के लिए, हमारे मस्तिष्क के लिए ये चीज़ें अच्छा नहीं होता है और छोटे बच्चों को तो ये और ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, तो इससे बचना है। पौष्टिक भोजन खाना है, अगर पौष्टिक भोजन आप खाते हैं तो आपके शरीर के लिए तो अच्छा होगा ही, आपके मस्तिष्क के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। कम पढ़ करके, कम मेहनत करके आप अधिक चीज़ें जो है वह सफल हो पाएंगे। स्टडी के दौरान डबल रिवीजन तकनीक को अपनाना।
डबल रिवीजन तकनीक, जैसा शब्द से ही पता चलता है कि आप किसी चीज को दो बार कम से कम रिवीजन जरूर कर लें। यदि आप दो बार रिवीजन कर लेते हैं तो मान के चलिए वो चीज़ें जो है आपके मस्तिष्क में बैठ जाएगी। बहुत सारे लोग एक तकनीक अपनाते हैं रिवीजन के लिए ही कि वो लिखना प्रारंभ कर देते हैं, ठीक है, कि कुछ भी एक रफ, रफ कॉपी लेके बैठ गए और जो भी वो पढ़ रहे हैं उसे लिख रहे हैं। बहुत अच्छी हैंडराइटिंग की जरूरत नहीं है, लेकिन आप लिखते चले जाइए, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा लिखते चले जाइए। इससे क्या होगा, आपके मस्तिष्क में परमानेंट वो जो है स्टोर होता चला जाएगा। घर के बाहर टहल सकते हैं आप, उससे थोड़ा अच्छा अगर आपको फील होता है तो आप ये भी काम कर सकते हैं। पढ़ने के दौरान कुछ मिनट का ब्रेक लेना, जो मैंने पहले ही बताया था प्लान के दौरान। प्रतिदिन पर्याप्त नींद पूरी जरूर लें और कम से कम देखिए एज के अकॉर्डिंग है आठ घंटे का नींद तो ले ही ले, लेकिन अगर आप युवा अवस्था में हैं और आपको लगता है आप कम सो करके भी अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं, दवा ना लें, मेडिसिन ना लें, तो छः घंटे का भी नींद अगर आप लेते हैं, साउंड नींद स्लीप में जाते हैं, तो यह भी आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। कैसे बच्चों में स्वास्थ्य पैटर्न को प्रोत्साहित किया जाए, क्योंकि समय के साथ जिस तरह से बच्चों पर दबाव बढ़ता जा रहा है, अभिभावक के पास समय कम है और स्कूल में कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, कोचिंग सिस्टम हो गया है, तो उस लिहाज से ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए हमारा लाइफ स्टाइल जो है बिल्कुल अलग तरह का हो चुका है, ठीक है, प्रकृति के विरुद्ध जा रहा है, तो जाहिर सी बात है हमें अपने रूटीन में कुछ सुधार करना पड़ेगा और स्वस्थ पैटर्न अपनाना पड़ेगा। देखिए हमें किसी भी चीज़ में बैलेंस वे को लेकर के चलना पड़ेगा, ठीक है, खान पान में ही लेकर के चलना पड़ेगा, नींद में, दैनिक चर्या जो हम कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई, अपने काम को ही लेकर के चल रहे हैं। जैसे हम कई बार कहते हैं ना कि ये मेरा पर्सनल लाइफ है और ये मेरा प्रोफेशनल लाइफ है, ठीक है, उसमें बैलेंस की बातें करते हैं, तो ठीक हमें अपने दैनिक जीवन में भी इसी तरह को बैलेंस लेकर के चलना पड़ेगा। यथार्थवादी अपेक्षाएं का क्या मतलब हुआ? यथार्थवादी अपेक्षा का मतलब हुआ कि बच्चे से उतना ही उम्मीद करें जितना वह दे सकता है, और बच्चे जो है व्यक्ति के लिए, अभिभावक के लिए, शिक्षकों के सपनों को पूरा करने का कोई मशीन नहीं है, इस बात को ध्यान रखना है, कोई टूल्स नहीं है। इसलिए अपने बच्चे पर एक्स्ट्रा दबाव ना डालें, वह जो भी करना चाहता है, उसका जो भी इंटरेस्ट है, उसी काम को उसे करने दे। अब संभव है किसी व्यक्ति ने एम एस धोनी को खेलता हुआ देखा हो, ठीक है, विकेट कीपिंग, और उसको एम एस धोनी बहुत पसंद हो और उसने अपने मन ही मन में ख्वाब पाल लिया हो कि जब आ, मेरा बच्चा होगा, जैसे आप ही मान लीजिए UPSC की तैयारी कर रहे हैं और अभी आपको लगे कि जब मेरा विवाह होगा, बाल बच्चे होंगे, तब मैं अपने बेटे को धोनी के जैसा बनाऊंगा, ठीक है। अब अभी से आपने सोच लिया, अब बच्चा जो है हो सकता है उसे कुछ और बनना है, उसे म्यूजिशियन बनना है, लेकिन आप धोनी बनाने के पीछे लगे हुए हैं। या हो सकता है आप आईएएस बनना चाह रहे हो, आप आईएएस ना बने हो और अब आपको लग रहा है कि मेरा बेटा आईएएस बन के दिखाए। अब बच्चे की प्रकृति किसी और चीज की है, वह क्रिकेटर बनना चाह रहा है, आप जबरदस्ती आईएएस बनाने में लगे हुए हैं। तो जाहिर सी बात है कि यह यथार्थवादी अपेक्षाएं नहीं है।
उम्मीद बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, और जो उम्मीद किया जा रहा है, जो लक्ष्य बना लिया जा रहा है, उसके हिसाब से मेहनत नहीं हो रहा है, तब वहां पर एंजाइटी शुरू होता है और डिप्रेशन की पूरी कहानी वहीं से शुरू होती है। इसलिए मेहनत पूरा करना है, लेकिन अपने आप से अपेक्षाएं कम रखनी है और बच्चों को यही चीज़ सिखाना भी है। बच्चों में स्वस्थ अध्ययन आदतों को बढ़ावा देना, इसकी चर्चा हमने पूरी तरह से कर ही ली है कि किस तरह से पैटर्न वगैरह बच्चों को फॉलो कराना है। एंटी स्लीप दवाओं के दुरुपयोग संबंधी उपाय क्या किया जाना चाहिए? देखिए, सबसे पहले अगर इस तरह की कोई भी मेडिसिन है जो सेंसिटिव है और जिसका बच्चे भी सेवन कर सकते हैं और उनके स्वास्थ्य पे ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ सकता है, तो सबसे पहले जो है खुले तौर पे इसके वितरण को लेकर के, ये नहीं कह रहा हूं कि प्रतिबंधित ही किया दे, कर देना चाहिए, लेकिन इसको सही से रेगुलेट करना पड़ेगा। जैसे आप एक चीज़ कर सकते हैं कि इस तरह की दवाओं को कि 18 प्लस के बच्चों को दे सकते हैं, ठीक है, कम उम्र के बच्चों को ये ना दिया जाए। अगर वो लेने जाए तो उनका आधार कार्ड आप देख सकते हैं, या फिर वो कह सकते हैं कि आप अपने पेरेंट्स को भेजो तभी हम ये मेडिसिन आपको देंगे। तो जो मेडिकल स्टोर पे थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा, या फिर डॉक्टर का डिस्क्रिप्शन आप उनसे मांग सकते हैं कि उसके बाद ही दिया जाए, खुले तौर पर इसकी बिक्री ना की जाए, ठीक है। यदि इस तरह का काम कोई करता है, इतनी सारी रूल रेगुलेशन लाने के बाद भी काम करता है, तो फिर उसके ऊपर कानूनी प्रतिबंध लगाना चाहिए, उसके ऊपर कार्रवाई करनी चाहिए। तो देखिए, ये जो आज का हमारा पूरा डिबेट है वह आप लोगों के लिए पूरी तरह से समर्पित है। आप कहेंगे कैसे? तो सबसे पहले तो स्वास्थ्य की बात तो है ही, हमारे मस्तिष्क की बात तो है ही, लेकिन अभी से हम फरवरी के आखिरी सप्ताह में हैं, यह महीना खत्म हो रहा है, इसके बाद जो है आप लोग के लिए एक लंबी दौड़ शुरू होने वाली है। यूं समझ लीजिए कि एक ट्रेन जो है, बुलेट ट्रेन, वह यहाँ से खुल चुकी है। किस चीज़ के लिए? क्योंकि आने वाला समय आपके एग्जाम का समय होने वाला है। यदि UPSC अभ्यर्थी को लेकर के ही बात करूं, सिविल सर्विसेज अभ्यर्थी को लेकर के बात करूं, आपका यूपीपीसीएस का एग्जाम अभी प्रीलिम्स का होने वाला है, UPSC का मेंस होने वाला है, अभी आरओआरओ का यदि प्रीलिम्स हो गया या नहीं दोबारा होता है, हो गया तो फिर मेंस होगा, या फिर बीपीएससी का भी होने वाला है, अभी मध्य प्रदेश पीसीएस का प्रीलिम्स होने वाला है। तो ढेर सारे एग्जाम यहाँ से होने वाले हैं और उस एग्जाम में आप जीतोड़ मेहनत करते हैं, आगे भी करते रहेंगे। आप चाहेंगे कि आप अपने और अपने पेरेंट्स के सपनों को पूरा करें, लेकिन ऐसी गलतियां आप ना करें, आप दवाओं का इस्तेमाल करना शुरू ना कर दें, क्योंकि बहुत सारे छात्र इस तरह का काम करने लग जाते हैं कि वे चाह रहे हैं कि हम नींद ना लें, नींद आ रही है तो हम एंटी-स्लीप पिल्स लेना शुरू कर देंगे और फिर क्या होगा परिणाम आपको पता ही है, हमने आज डिस्कशन किया है। तो कोशिश करें कि आप प्रकृति के साथ रहें और स्वस्थ रहें और पूरी तरह से व्यस्त रहें और मस्त रहें। आज का जो ये प्रश्न है प्रीलिम्स स्तर का है। देखिए, एंटी-स्लीप पिल्स से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही आपको ढूंढना है। इसके सेवन से किसी भी व्यक्ति को लंबे समय तक जागने में मदद मिलती है। इसके ओवरडोज के कारण मस्तिष्क में खून का थक्का जमने जैसी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है, आपको देखना है कौन सा सही है। उसके आधार पर यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं। जो भी विकल्प आपको सही लगे उसका सही जवाब ढूंढ करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? क्या आपके भी आसपास कोई ऐसे बच्चे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने कभी इसका सेवन किया है, या आप भी क्या उसमें शामिल हैं? यदि हाँ, तो फिर आपने इस सब चीज़ों से कैसे छुटकारा पाया है? आपके विचार हमारे कमेंट बॉक्स में आमंत्रित हैं। इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.